के आपड़ा देशनी अंदर चुटणी नू आयोजन जेशे जनरली चुटणी पंच करेशे तो आज चुटणी पंच जेशे तेनी स्थापना क्या रहे थाई होती चुटणी पंच लेके इलेक्शन कमिशन ओफ इंडिया इलेक्शन कमिशन ओफ इंडिया जेशे तेनी स्थापना 25 चानुवारी 1925 ना रोज थाई होती आज दिवस ने वर्ज 2018 थी 2011 थी नेशनल वोटर डे इटले के राष्ट्रिय मत दाता दिवस तरीके अपज़व करौआ मा आवे चे तो 25 जानिवारी एस्टाब्लिश्मेंट डेट छे इलेक्शन कमिशन नी जेने नेशनल वोटर डे तरीके पण अपज़व करौआ मा आवे चे प्रस्नेम चे क्या इलेक्शन कमिशन चुटणी पन जे चे क्वोणी चुटणी नूँ आयोजन करे चे तो इलेक्शन कमिशन जे चे ते लोकसबा, राजिय सबा, प्रेसिडेंट, बाइस प्रेसिडेंट और इतना गणा बड़ा इलेक्शन नूँ आयोजन करे चे परण्दु प्रस्नेम चे क्या इलेक्शन नूँ आयोजन चुटणी नथी तो ते पंचायद औने म्यूंस्विपाल्टीस ना इलेक्षन नू आयोजन नथी करते लो तो पंचायद औने म्यूंस्विपाल्टीस ना इलेक्षन नो आयोजन कोंड करे छे तो तेनू आयोजन स्टेट इलेक्षन कमिशन करे छे आ स्टेट इलेक्षन कमिशन जे छे शु बंदान नी अंदर मेंचन छे हाँ बंदान नी अंदर मेंचन छे अंदर आर्टिकल 243-K 243-K मा राज्य जुटनी पंच नी जोगवाई करवा मा आवी छे स्टेट इलेक्षन कमिशन औने इलेक्षन कमिशन औफ इंडिया वारमवार न्यूज मा चोह मलेचे हाल मा गुजरात नी अंदर जे इलेक्षन थाई दियाचे तेना दिगाडिंग आपड़े डिस्कोर्शन मा आगडवधी एने पेला जानू जरूरी छे क्या इलेक्षन कमिशन औफ इंडिया नी कामगीरी जेछे कई दिते हाथ दरवामा आवेचे केवी दिते free औने fair election इंडिया मा कंड़क करवामा आवेचे संपुन प्रोसेस थी बाद वीडियो मा करीशू अगडवधी एनी पेला वीडियो ने जरूर थी लाइक तरी दो सोधी पेला वाद करीए कि election commission औफ इंडिया चुटनी पंच कया भाग मां मेंचन करवामा आवेल छे अने क्या थी क्या सुदीना आर्टिकल मां तेने मेंचन करवामा आवेल छे तो part 15 नी अंदर आर्टिकल 324, 329 चुदी इलेक्शन कमिशन औफ इंडिया ना स्ट्रक्चर पावर आने फंक्शन निवात करवामा आवी छे बिजी एकते निवाते छे के election commission औफ इंडिया जे आपड़ी चुटनी फंच छे ECI, स्रॉट मां आपड़े तेने कैसु के control औने direction आपी सके छे elections ने अंदर आर्टिकल 324 एद लेके सुचनों निद्देशनों दिशाद दर्साई चाके छे नियतरन करी सके छे, regulate करी सके छे फ्री औने fair election अंडख करवा माटे आउपरांद ते जितला पण मत दाता छे वोटर्स चे तेमने एक यादी तयार कर से जने के वाई छे electoral roll तयार करो मा आवे छे अंडर आर्टिकल 325 आनि अंदर कॉण कॉण वोट कर से तो ए तमाम व्यक्ति के जिमनी age 18 प्लस चे तो तमाम व्यक्ति के मात्रा नागरी को ये पन मने comment section मा जणाओ तो आने adult suffrage तरीके ओडखवा मा आवे छे आए adult suffrage जे छे पहला आती 21 परन तुतने घटाडी दिया मा आवी छे 21 घटाडी ने अठार करी दिया मा आवी छे भारत ना नागरी को माटे कया constitutional amendment द्वारा तो आप बंदान ये सुधार होतो 61 एकसर्ट मा बंदान ये सुधार तो आड़ार करता वाधारे उमरना age ना लोको जे से मत दान करी हकसे आर्टिकल 326 त्यार बाद 327 मा पाल्लामेंट अने 328 मा स्टेट आप बनने जोड़े पावर से इलेक्शन माटे प्रोविजन तैयार करवन 329 मा मेंचन करवा मावी छे के court जे इंटरफियर नहीं करे इलेक्शन प्रोशेस मा तो इंटरफियरंस बाई court जे जे आने बाहर करी दिया मावी छे एने रोकवा मावी छे इलेक्शन बाबते इलेक्शन कमिशन छे एक क्वासी जूडिश्यल बाडी छे वासी जूडिश्यल बाडी नो मतलब ही राचे के ते पोतेज एक अर्धन या एक संस्ता छे एक्जांपल तरीके बे पॉलिटिकल पार्टी राच्कियों पक्सो वच्छे कोई पंड इतनों डिस्प्यूट कोई पंड इतनों विवात थाए छे तो ते सौथी पेला इलेक्शन कमिशन डिसाइड कर से ECI जे छे आनी इंदर सर्व परिता धरावे छे परण दुमानिलों के सुप्रीम कोट ना हाई कोट अगर कोई केस गयो छे तो सुप्रीम कोट ना हाई कोट जे छे ते पंड इलेक्शन कमिशन अफ इंडिया जे छे तेना ओपिनियन ने ध्यानमा राकी नज जज्जमेंट अपसे तो ते एक अट्थण नेक संस्ता तरीके पन कार्या करे छे अवैज जारे सरवथमाहं एलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया जे छे अस्तित्व हमावीती तेमा मात्रने मात्र एक चीफ एलेक्शन कमिशन रता परनतु देशनी अंदर इलेक्शन वंत्ता गया पॉप्य गिरी पण भत्ती गई तो चीफ इलेक्शन कमिशन जे छे तेमनी मदद करवा माटे अन्या मेंबर्स ने पण एड करवा माव्या आ अन्या मेंबर्स ने क्यारे एड करवा माया 1989 मां इलेक्शन कमिशनर अमेंडमेंट एक्ट द्वारा केटला मेंबर एड करवा माया बन प्लस बे अन्य इलैक्षन कमीUnisर एक थिचिसें Will Ciao चीफ इलैक्षन कमीशुनर आन्य इलैक्षम कमीश्णर तो हाल मा जे बोडि से favourite प्रेशिदेंट प्रेशिडेंट करेचे अउपरांत तयमनों कार्यकार केटलो होचे तो तयमनों कार्यकार जेछे 6 years 65 years whichever is early बनने माथी जे कई पंड पहला थाए ते स्यलेरी केटली हो जे त्यमनों वेज केटलो हो जे तो त्यमने स्यलेरी अने त्यमनों क्वालिफिकेशन वं copies जेले सेम्न डूंस सुप्रियंम votingarian Church जैज region सुप्रीम कारेवाट जैबा Har assim क्वालिफिकेशलों हैं यहां छप्रमिब घ्रिय लोग लिता क्वालिपिकेशलन प्रमिटtım सेलेड अनगी रिमूवल जे छे ते अल्मों स्पुप्रिम क्वॉर्टना जज हुवी जोए तेमनों पिलेज। सुपुप्रिम क्योर्टना जज जोए तेयों मैंचन करुवा हमां आभियू छे तौम खुबर इंपॉर्टन जे फैक्ट nggak ठे प्रीलीम्स मार्टalenowe the में जो एक क्वेस्चन जेल छे आपड़े वीडियो ना एंड मां डिसकस करी छूँ अवाद करी स्टेट इलेक्षन कमिशन नी राज्य चुट्टुनी पंच नी बेसिकली आईया वन प्लस टू कमपोजीशन नती होती आईया तो वन प्लस वान हो जोई छे एडले के एक स्ट स्टेट इलेक्षन कमिशनर होई छे ऐसी इसी अन्ने विजया उचे चीफ इलेक्टरल ऑफिसर आपशक लीा ये जअ सतिन्याह एक ऑफिसर होई चै तो प्रषण कहल ज्येंदरं चे ज्मी सर्वोज्ट ज्यश कमिशनर कौण पंच है आलमा गुज्टरात नी अंदरं चीफ इलेक्टरल ओफिसर कौन छे, कारांगे गुजरातना इलेक्षन तो न्यूज मा छे, तो हालमा स्टेट इलेक्षन कमिशनर जे छे, ते छे संजय प्रशाद, संजय प्रशाद, अन्य चीफ इलेक्टरल ओफिसर में कि तो आईये सदीकारी हो छे, तो ते हालमा छे, पी तो बनने हाल मां ऑफिसर्स जे छे तियो गुजरात ना इलेक्षन साथे संकड़ायला छे वारम वारते न्यूस मां पन जोवा मड़े छे अईया तो मैं दमने बात करी थे कि आएलेक्षन कमिशन ओफ इंडिया जे छे तेना जे मल्टी मेंबर बॉडिस छे तेनी अपर्डमेंट ट्रेसिदेंट करे छे तो जे स्टेट छे तेमां SEC अने CEO जे छे तेनी अपर्डमेंट कौन कर से तो पैटर्न सेम रहे से परन्तु मा उसे गवर्नर द्वारा तेमनी अपर्डमेंट न्यूकती करवा मा आवे छे अन्य हावे बात करिए UPC 2022 मा मेंस मा पूछाईला एक क्वेस्चन्स नी आ क्वेस्चन नी अंदर MCC ना डिस्कर्शन नी बात करवा मा आवे थी Model Code of Conduct जेने आपड़े आचार सहीता कहिए छे ते लाइमलाइट मा जोवा माड़े छे तेने डिस्कर्श करवा नी बात UPFE 2022 मेंस मा पूछवा मा आवी आती बिजिकली Model Code of Conduct आचार सहीता जे छे ते डूस औने डौंट छे इलेक्शन साते संक्रहला सू करवू औने सू ना करू आपणने थोड़ी और पहलाज में तम ने किदू के 324 अंतरगत फ्री औने फ्रेर इलेक्शन कंड़क्ट करवाना छे जे अंतरगत इलेक्टरल रोल त दियार करवानों छे अने आचार सहीता ने सारी ते इंप्लेमेंट अमल करवानी छे परन्दू प्रस्तायम छे के सू तेनी जोगवाई आपड़ा बंदरण मां छे अंचरिस नो तेने कोई लीगली बैकिंग नथी ते स्टैचूटरी नथी बंदरणी आधार नथी तेना पर आपने डिस्कर्शन करवा आगड़ जाईए एनी पेला जानू जरूडी छे कि आ आचार सहीता सू छे आचार सहीता बेजिकली इलेक्षन नी डेट डिकलेर थाया पची इलेक्षन नी प्रोसेस संपोर ना दिते कंक्लूड थाय आ वच्चे नो संभाई गाड़ो जे श आधरम्यान तमाम केंडिडेट्स और पॉलिटिकल पार्टी अमुक सैट ओफ रूल्स ने फॉलो करवाना होई छे तो आचार सहीता जेसे तैने लीगली बेकिंग इतले आपपामावी ना थी खाराण के जारे बात चालती रहती कि तैने लीगली बेकिंग आपिए तैने इ करिऊ कि हमारे इलेक्षान 45 डेस माज कंक्लूड करवा छे एकदम हैसल फ्री प्रोसेस करवी छे तेना माटे अटला बदा अलग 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 रूल्स ने फॉलो करवा टॉप बनी जासे तो इलेक्षान कमिशन ना की दो कि हमारू बेस्ट ट्राई करी सू एमसीसी आचार सह किता जेशे तेने लीगली बेकिंग आपपानी हालमा कोई जरूर न थी एक्जांपल नी मदधी समझे तो 45 डेस माँ स्मूथली इलेक्षान कंड़क करवा जेशे जरूरी छे तेनी अंदर घणे बदी लीगल प्रोसेस इन्वाल करवाना कारणे आप प्रोसेस इग्दम स् खरूर थी कमेंट सेक्षान मा जणाओ के हालमा भारत ना चीफ इलेक्षन कमिशनर कोण छे आउपरांथ 1000 करता वधारे PDF तमें डाउनलोड करी सको चो टेलीग्राम चैनल मा थी वीडियो क्यों लागियो कमेंट सेक्षान मा खास जणाओ प्रथमवाल वीडियो चुई रहा लिकर।